हेलो गाइस गाइस एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो अभी मेरे से बहुत सारे स्टूडेंट्स ने पूछा है। बहुत ज़्यादा स्टूडेंट्स ने ये कि ये डाउट है कि क्या अगर हम राउंड वन में किसी चॉइस को डालते हैं और वो चॉइस हमें अलॉट हो जाती है तो क्या हम उसे राउंड टू में डाल सकते हैं या नहीं डाल सकते हैं? या इसके साथ साथ एक और क्वेश्चन अराइज हो रही है कि राउंड वन में हमें जो चॉइस अलॉट होती है, वो चॉइस या उसके नीचे के चॉइसेस जो हमने डाला है, उन्हें हम राउंड टू में डाल सकते हैं या नहीं डाल सकते हैं। एक्चुअली किसी टेलीग्राम ग्रुप पे बहुत दिनों से ये बात चल रही है कि अगर हमें कोई सीट अलॉट हो जाती है तो उसके नीचे के चॉइसेस या उस चॉइस उस चॉइस को, उस पर्टिकुलर चॉइस को हम राउंड टू counselling की चॉइस फिलिंग में नहीं डाल सकते। बट गाइस ऐसा नहीं है। एक्चुअली डीएनबी ऑल इंडिया के साथ क्लब हुई ज़रूर है, मगर जो रूल्स हैं वो ऑल इंडिया वाले ही फॉलो हो रहे हैं। And according to all India rules आपको हर राउंड में फ्रेश चॉइस फिलिंग करनी पड़ती है। दैट मीन्स कि राउंड वन में आपने जो भी चॉइसेस रखे हैं, वो चॉइसेस राउंड टू में नल एंड वॉइड हो जाती है। तो स्टूडेंट को राउंड टू में फिर से चॉइसेस चॉइस फिलिंग करनी पड़ती है। एंड अकॉर्डिंग टू दैट अगर आप देखें तो ये बात बिल्कुल भी सही नहीं है कि अगर आप किसी चॉइस को अपनी चॉइस फिलिंग में डालते हो और वो राउंड वन में अलॉट हो जाती है तो उसको आप राउंड टू में नहीं डाल सकते। या वैसे चॉइसेस जो आपको अलॉट हुई है, उसके नीचे के चॉइसेस जो आपने भरे हैं, वो आप राउंड टू में नहीं डाल सकते हो। ये बात बिल्कुल भी सही नहीं है। क्योंकि जब आप राउंड टू में दोबारा से चॉइस फिलिंग करोगे और राउंड वन की चॉइसेस जो होती है वो नल एंड वॉइड हो जाती है तो आपको दोबारा से चॉइस फिलिंग करनी पड़ती है। फ्रेश चॉइस फिलिंग करनी होती है। और जब आप फ्रेश चॉइस फिलिंग करते हो तो उसमें आप चॉइसेस के ऑर्डर को किसी भी ऑर्डर में रख सकते हो। एट द सेम टाइम अगर आपको राउंड वन में सीट मिली है, कोई एक किसी एक किसी एक कॉलेज में सीट मिली है तो वो जो चॉइस है, उससे अगर आपने फ्री एग्जिट लिया, अगर आपको राउंड वन में एडमिशन लेने की म, का मन नहीं है और आप चाहते हो कि उसे आप राउंड टू में डालना चाहते हो, राउंड टू के चॉइस फिलिंग में डालना चाहते हो, तो आप बिल्कुल डाल सकते हो। इसमें कोई भी इस तरीके की बात नहीं है कि आप उन चॉइसेस को नहीं डाल सकते। आप उस चॉइस को भी डाल सकते हो और जो चॉइसेस आपको, जो भी चॉइस आपको अलॉट हुई है राउंड वन में, उसके नीचे के जो चॉइसेस हैं, उन चॉइसेस को भी आप डाल सकते हो। इवन आप उसे मैनिपुलेट भी कर सकते हो, रिमूव भी कर सकते हो, कोई न्यू, कोई जो चॉइस है उसको आप रिमूव भी कर सकते हो अपने चॉइस से, किसी चॉइस को आप ऐड भी कर सकते हो। Thank you so much.